एक विनम्र निवेदन, यदि आपको Gyanyagya का यह प्रयास सार्थक लगता है और आप भी इस उद्देश्य में भागीदार बनना चाहते हैं तो कृपया हमें आर्थिक सहयोग प्रदान करें।
Gyanyagya की इस अनोखी कक्षा में आपका स्वागत है। मैं हूँ आरती। चलिए शुरू करते हैं आज का अध्याय।
आज हम सीखेंगे जीमेल अकाउंट की थीम या बैकग्राउंड बदलना। यहाँ पर यह हमने अपने जीमेल अकाउंट में लॉगिन कर रखा है और नॉर्मली जब आप जीमेल खोलते हैं तो वो इसी तरह से दिखता है जिस तरह से ये नज़र आ रहा है। पर अगर अक्सर आपको इसमें काम करना होता है और आप चाहते हैं कि इसका जो इनबॉक्स है वो इंटरेस्टिंग दिखे, इसमें अलग-अलग कलर्स हों या पिक्चर्स हों, तो उसके लिए आप थीम्स सेट कर सकते हैं। थीम सेट करने के लिए यहाँ सेटिंग्स पर जाकर क्लिक करें और इसमें यहाँ पर आपको सेटिंग्स का ऑप्शन मिलता है और उसी के नीचे डायरेक्ट थीम्स का ऑप्शन भी मिलता है। चाहें तो आप थीम्स यहाँ से खोल लें या फिर सेटिंग्स में आप जाएंगे तो ये लास्ट में आपको ऑप्शन मिलता है थीम्स, इस पर क्लिक कर दें। अब यहाँ सबसे ऊपर आपको मिलती हैं कलर थीम्स। इसमें ये अलग-अलग कलर्स दिए हुए हैं। अगर आप इनको चुनते हैं तो यहाँ अभी जो ये आपको वाइट नज़र आ रहा है बैकग्राउंड, उसकी बजाय ये जो कलर आप चुनेंगे उसमें नज़र आएगा। मान लीजिए हमने चुना रोज़, ये देखिए ये यहाँ पर ये, ये कलर चेंज हो गया है। अगर आप एच डी थीम्स चुनते हैं तो इसमें ये देखिए अलग-अलग ऑप्शंस हैं। इसमें आप wood, beach, mountains, pebbles, ocean, ये अलग-अलग थीम्स चुन सकते हैं। मान लीजिए आपने वुड चुना तो ये कुछ सेकंड्स बाद ये देखिए आपको ये थीम चेंज हुई नज़र आ रही है। इसी तरह से आप कोई सी भी थीम चुन सकते हैं। अगर आप अपनी पसंद की कोई पिक्चर यहाँ पर चाहते हैं तो उसके लिए आप कस्टम लाइट या कस्टम डार्क चुन सकते हैं। मान लीजिए आपने चुना कस्टम लाइट। अब यहाँ पर कुछ, अ, पिक्चर्स जो हैं वो आपको ऑलरेडी अपलोडेड मिलेंगी। आप चाहें तो इनमें से कोई पिक्चर अपलोड कर सकते हैं और अगर आपको खुद की ही पसंद की कोई पिक्चर अगर चाहिए तो उसके लिए अपलोड अ फोटो पर जाकर के क्लिक कर दें। फ़ोटो अपलोड करने के लिए यहाँ पर आप क्लिक करें। अब ये यहाँ से हम जिस भी लोकेशन पर हमारे, अ, पिक्चर्स हैं उस पर जा सकते हैं। मान लीजिए पिक्चर लाइब्रेरी में हमारी पिक्चर्स हैं। अब यहाँ से जो भी पिक्चर हमको चुनना हो उसको हम सेलेक्ट करके ओपन कर लें।
तो ये यहाँ पर अपलोडिंग स्टार्ट हो गई है और जब ये अपलोड हो जाएगा तो हम उसको सिलेक्ट कर लें। ये देखिए जो पिक्चर हमने चुनी थी वो यहाँ पर आ गई है। अब यहाँ पर एक बात ध्यान रखें, हमने कस्टम लाइट चुना था तो ये जो ऑप्शंस हैं ये आपको लाइट में नज़र आ रहे हैं। अगर हम कस्टम डार्क चुनते तो पिक्चर तो जो हमने चुनी है वो इसी तरह से यहाँ पर आएगी, पर ये देखिए ये जो ऑप्शन है वो अब डार्क में आ रहे हैं। अभी जिस तरह से हमने अपने सिस्टम में से अपनी पसंदीदा पिक्चर लेकर के यहाँ पर सेट की थीम के रूप में, उसी तरह से अगर आप गूगल से कोई इमेज लेना चाहते हैं तो उसके लिए आप गूगल पर वो इमेज जो भी आपकी पसंदीदा है उसको आप सिलेक्ट कर लें। ये जैसे यहाँ पर हमने ये पिक्चर सिलेक्ट करके रखी हुई है। अब इस पर राइट क्लिक करें और यहाँ से कॉपी इमेज यूआरएल पर जाकर के इसको क्लिक कर दें। अब दोबारा जीमेल सेटिंग्स में आ जाएं और यहाँ पर अब सिलेक्ट अ बैकग्राउंड इमेज पर जाकर क्लिक करें और यहाँ पर पेस्ट यूआरएल पर क्लिक करके यहाँ जो हमने यूआरएल कॉपी किया है उसको पेस्ट कर दें। ये जो पिक्चर हमने सिलेक्ट की थी वो यहाँ पर आ गई है। अब सिलेक्ट पर क्लिक कर दें। थोड़ी ही देर में ये पिक्चर यहाँ पर एज अ थीम सेट हो जाएगी। ये देखिए इस तरह से। ये तो एक बार हमने जो भी थीम सेट कर दी वो बनी रहेगी, पर अगर आप चाहते हैं कि आप अपने शहर के हिसाब से, उसके क्लाइमेट के हिसाब से ये जो थीम है वो अपने आप बदलती रहे, तो उसके लिए ये यहाँ पर रैंडम वाला ऑप्शन आपको मिलता है। इस पर क्लिक करें। यहाँ पर कंट्री जो है वो सिलेक्टेड है। अब जो आपकी सिटी है वो आप यहाँ पर टाइप कर दें। ये हमने टाइप कर दिया इंदौर। अभी यहाँ पर प्लीज़ वेट लिखा हुआ है, थोड़ी सी देर इंतज़ार करें। जब यहाँ पर सिलेक्ट आ जाएगा तब हम उस पर क्लिक कर देंगे। ये देखिए यहाँ पर ये थीम अपने आप चेंज हो गई है। और जब भी आप जीमेल खोलेंगे और थोड़ी देर इस पर काम करेंगे तो आप पाएंगे कि ये थीम अपने आप बदलती रहेगी थोड़ी थोड़ी देर में। ये देखिए वापस से ये जो थीम है वो अपने आप चेंज हो गई है। और अगर आप कोई भी थीम नहीं रखना चाहते हैं तो वापस थीम्स पर जाइए और ये जो सबसे पहला वाला ऑप्शन है लाइट, इस पर अगर आप क्लिक करेंगे तो ये वापस जैसी ओरिजिनली ये नज़र आती है वैसी हो गई है। इस अध्याय में हमने सीखा जीमेल अकाउंट की थीम या बैकग्राउंड बदलना।